Hello friends, welcome to Himalayan Rasoi. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक बहुत ही पसंदीदा डिश, palak paneer. इसके लिए हमने लिया है कटा हुआ पालक, मीडियम साइज़ paneer के पीसेस, एक मीडियम साइज़ कटी हुई प्याज, आठ से दस लहसुन के टुकड़े, थोड़ा सा कटा हुआ अदरक, एक कटी हुई हरी मिर्च, एक मीडियम साइज़ कटा हुआ टमाटर। सब्जियों को बारीक से काटने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम इसी की पेस्ट बनाएंगे। मसाले में हमने लिया है एक टीस्पून जीरा, एक छोटी सी दालचीनी का टुकड़ा, एक सूखी मिर्च, एक तेज़पत्ता, एक इलायची, एक टीस्पून हल्दी, एक टीस्पून मिर्च पाउडर, एक टीस्पून गरम मसाला, दो टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च। ये ऑप्शनल है, इसको डालने से सब्जी का टेक्सचर बढ़िया आता है। गार्निशिंग के लिए हमने दो टेबलस्पून क्रीम लिया है। ये पूरा खाना हम बटर में बनाएंगे। इसके जगह आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। मैंने छोटे-छोटे तीन क्यूब बटर लिए हैं। चलिए अब गैस ऑन करते हैं और कढ़ाई में एक क्यूब बटर को डालते हैं। बटर मेल्ट होने तक का वेट करेंगे, फिर उसमें सारे खड़े मसाले की छौंका लगाएंगे। लगभग 10 सेकेंड तक इसको भूनेंगे, फिर इससे हल्की-हल्की गरम मसाले की खुशबू आने लगेगी। उसके बाद उसमें कटा हुआ प्याज डालेंगे। प्याज का कलर चेंज होने तक का पकाएंगे। उसमें ऐड करेंगे अदरक और लहसुन के टुकड़े। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। कटा हुआ टमाटर डाल के दो सेकंड तक का भूनेंगे। फिर एक-एक करके सारे मसाला डाल देंगे। थोड़ी पानी ऐड करेंगे, इससे मसाला जलती नहीं है और अच्छे से पक जाती है। मसाले के कच्चा खुशबू चले जाने तक इसको पकाएंगे, ज़्यादा नहीं पकाएंगे।
ये देखिए हमारा मसाला तैयार हो गया है। अब इसमें हम पालक डालेंगे। सबको अच्छे से मिलाएंगे और सबसे आखिर में डालेंगे हरी मिर्च। पालक पानी छोड़ेगा, हमें थोड़ी सी पानी सुखाने तक पकाना है। थोड़ी पानी रहने देंगे ताकि पेस्ट बनाने के लिए एक्स्ट्रा पानी की ज़रूरत ना हो। इसको ठंडा करके मिक्सर में डाल के पीस लेंगे। देखिए कितना अच्छा पेस्ट बनी है। कभी भी आप भुना मसाला का पेस्ट बनाएं, उसमें बाद में एक्स्ट्रा पानी ऐड ना करें, नहीं तो gravy का स्वाद चला जाता है। अब कढ़ाई में एक और क्यूब बटर डाल के एक एक करके सारे paneer को इसमें हल्का सौते कर लेंगे ताकि उसकी कच्चा स्वाद चली जाए। paneer को ज़्यादा फ्राई ना करें, इससे उसमें gravy अंदर तक नहीं जा पाती है। फिर उसमें पेस्ट को डाल देंगे और ढक्कन लगा के चार से पाँच मिनट तक का पकाएंगे। ध्यान रखें हमें फ्लेम को मीडियम लो में रखना है, नहीं तो मसाला जल सकती है। ये बन के तैयार आपके palak paneer. देखिए कितना क्रीमी टेक्सचर बनी है और रंग भी बहुत सुंदर आया है। इसको एक सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे अच्छे से और ऊपर से बचा हुआ जो एक क्यूब बटर था उससे और क्रीम से गार्निश कर देंगे। ये सब्जी आप गरम चावल, roti, paratha, पूरी किसी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही लजीज लगता है ये खाने में। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए और ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.